हम बात करने वाले हैं कि अधर में लटकी शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया अभ्यर्थियों की परेशानी बढ़ी। जी हाँ, आपको बता दें, लगातार बिहार के जो भी अभ्यर्थी शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पुनः शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं, उन सभी अभ्यर्थियों की लगातार परेशानी बढ़ती जा रही है समय बीतने के साथ साथ। आपको बता दें, एक तरफ जहां पहले एन एस डी एल को लेकर के माना जा रहा था कि शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया लटक गई है, अब शिक्षा विभाग के अधिकारियों का कहना है कि आपको बता दें, यहाँ पर तीन अप्रैल तक पूरे भारत में लॉकडाउन है। इस वजह से कोरोना वायरस को लेकर के जो है शिक्षा विभाग का कहना है कि बहाली प्रक्रिया फिलहाल अभी शुरू नहीं हो सकती है। वही समय बीतने के साथ साथ अभ्यर्थियों की परेशानी इसलिए भी लगातार बढ़ रही है चूँकि आगे चलकर विधानसभा चुनाव है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आज की एक बड़ी खबर की कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम को लेकर के लॉकडाउन के कारण प्रारंभिक स्कूलों में होने वाली शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया अधर में लटक गई है। बीते साल दो हज़ार उन्नीस के सितंबर महीने में ही शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया शुरू हुई थी। आपको बता दें, इससे पूर्व शिक्षा विभाग ने कई कारणों से लगातार बार बार जो है संशोधन संशोधित शेड्यूल जारी किया था और अब इसे लॉकडाउन की वजह से शिक्षा विभाग ने अगले आदेश तक स्थगित कर दिया है। आपको बता दें, यह पुनः प्रक्रिया कब तक शुरू होगी और अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग लेटर कब तक मिलेगा, इसके बारे में ना ही विभाग को जानकारी है, ना ही किसी भी अभ्यर्थी को इसकी जानकारी है कि आखिर यह पुनः प्रक्रिया कब तक शुरू होगी और अभ्यर्थियों को उसकी ज्वाइनिंग लेटर कब तक मिलेगा। ऐसे में टीटी पास युवाओं की आपको बता दें कि बेचैनी बढ़ गई है और इन्हें डर सताने लगा है कि कहीं लॉकडाउन की अवधि अगर आ, आगे बढ़ते इसी तरह अगर चली जाती है तो आपको बता दें यहाँ पर ये बहाली जो है कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि इस बार कोरोना वायरस को लेकर के, लेकिन अगली बार विधानसभा चुनाव की भेंट न चर्चा है। जी आपको बता दें, बिहार शिक्षक बहाली मोर्चा के प्रदेश संयोजक सोनू कुमार सोनी जी का कहना है कि अगर समय पर नियोजन कर लिया गया होता तो यह स्थिति नहीं होता। उन्होंने कहा कि वर्तमान शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया बिहार शिक्षक नियोजन बिल जो है नियमावली दो हज़ार बारह पर आधारित है, जो विसंगतियों से भरा पड़ा है। इन्हीं कारणों से जो है इतना विलंब होता चला जा रहा है। आपको बता दें, यहाँ पर लॉकडाउन समाप्त होने के बाद सरकार नियोजन की प्रक्रिया पुनः प्रारंभ करे और कैंप लगाकर हाथों हाथ नियोजन पत्र निर्गत करने के साथ ही अगले कुछ महीने में ही नियोजन की प्रक्रिया पूरी करे। आपको बता दें, शिक्षक बहाली मोर्चा के प्रदेश संयोजक सोनू कुमार सोनी का कहना है कि समय जो है काफ़ी कम समय में सरकार जो है बहाली की प्रक्रिया पुनः शुरू करे लॉकडाउन समाप्त होने के बाद और अभ्यर्थियों को कैंप लगाकर हाथों हाथ नियोजन पत्र निर्गत करे, जिससे क्या होगा कि अगले कुछ महीने में जो है नियोजन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और ये बहाली की प्रक्रिया चुनाव का भेंट भी नहीं चलेगा, अर्थात विधानसभा चुनाव से पहले ही सभी प्रक्रियाएं पूरी हो जाएगी। इससे समय की बचत एवं पारदर्शिता भी दिखेगी। उन्होंने कहा कि अगले एक माह के अंदर नियोजन की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई तो राज्यभर के सारे अभ्यर्थी आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। जी आपको बता दें, अभ्यर्थियों का ये भी कहना है कि जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा और शिक्षा विभाग अगर एक माह के अंदर सभी तरह की प्रक्रियाएं अगर नहीं पूरी करती है तो पूरे राज्य भर के अभ्यर्थी आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे। तो ये था एक आज की एक बड़ी अपडेट। फाइनली इस अपडेट में बस इतना ही। फिलहाल तीन मई तक पूरे भारत में लॉकडाउन है, ऐसे में तीन मई तक फिलहाल कुछ भी नहीं संभव है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना।